Everyone, welcome to our YouTube channel. तो ये क्लास सिक्स हिस्ट्री का चैप्टर नंबर वन का मैप है। तो सबसे पहले हमें इसमें देखना है कि सुलेमान और किरथार हिल पर चलते हैं। तो आपको यहाँ पे दिखेगा सुलेमान और किरथार हिल। तो यहाँ पे एक्चुअली सबसे पहले क्या हुआ था कि पीपल ने यहाँ पे वीट और बार्ली उगाना स्टार्ट कर दिया था एट थाउजेंड ईयर एगो। और यहाँ पे लोगों ने आ, कुछ एनिमल्स को रेयर्स करना स्टार्ट कर दिया था, जैसे कि सीप, गॉट और कैटल। ये तीन एनिमल्स को वे लोग क्या करते थे, रेयर करते थे। और यहाँ के जो किरथार और सुलेमान के जो लोग थे वे कहाँ पे रहा करते थे, विलेजेस में रहा करते थे। उसके बाद हमें चलना है आपकी, आपको आ जाना है नॉर्थ ईस्ट में। नॉर्थ ईस्ट में आपको मिलेगी गारो हिल्स। तो गारो हिल्स में भी ये एरिया, कुछ एरियाज़ हैं जहाँ पे एग्रीकल्चर डेवलप हुई थी। तो गारो हिल्स एक हो सकता है आपका, दूसरा आपका हो गया किरथार और सुलेमान हिल, और उसके बाद विंध्यास। तो विंध्यास आपको सेंट्रल इंडिया में मिलेगा, जस्ट नर्मदा रिवर के किनारे। तो विंध्यास में सबसे पहले यहाँ पे आपको ये याद रखना है कि सबसे पहले राइस का कल्टीवेशन किया गया था, ठीक है। तो राइस सबसे पहले कहाँ पे ग्रो हुआ था, विंध्यास रीजन में ही ग्रो हुआ था। ये आपको इम्पॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। अब उसके बाद हम चलते हैं रिवर इंडस और इस उसकी ट्राइब्यूटरी। तो आपको यहाँ पे रिवर इंडस दिख रही होगी, ये जो है ये रिवर इंडस है और इसकी ट्राइब्यूटरी कौन कौन सी है, झेलम है, चेनाब है, रावी है, ब्यास है, सतलज है। ये ट्राइब्यूटरीज है और ये सारे नदी आके इसमें मिल जाती हैं। ट्राइब्यूटरी बेसिकली क्या होती हैं, स्मॉल नदी होती हैं जो कि लार्ज रिवर में आके कनेक्ट हो जाती हैं और उसको ट्राइब्यूटरी कहते हैं। और ये इंडस रिवर है और इसकी ट्राइब्यूटरी आपको यहाँ पे दिखेगी। और इस इसी के इंडस रिवर के किनारे कुछ अर्लीस्ट सिटीज़ का डेवलपमेंट हुआ था अबाउट 4700 ईयर एगो। तो आप जब पढ़ोगे हड़प्पा सिविलाइजेशन तो इन इसी रिवर के किनारे हुआ था। उसके बाद हमें चलना है गंगा और इसकी ट्रिब्यूटरीज़ के बारे में। तो गंगा आपको यहाँ पे मिलेगी। तो गंगा ये, ये इम्पॉर्टेंट है, अबाउट 2500 ईयर एगो यहाँ पे सिटीज़ डेवलप होना स्टार्ट हो चुकी थी आ, गंगा और इसकी ट्राइब्यूटरीज़ के किनारे। अब साउथ ऑफ गंगा को क्या कहा जाने लगा था, मगध कहा जाने लगा था, ठीक है। और मगध को अब क्या कहा जाता है, बिहार कहा जाता है। और मगध के जो रूलर थे वे बहुत ही पावरफुल थे और उन्होंने सेटअप किया था लार्ज किंगडम को। तो ये आपको इम्पोर्टेंट है, ये आपको याद रखना होगा। तो I hope अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आपको क्या करना होगा, इस चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और वीडियो को लाइक करना होगा। Thank you for watching and have a nice day.